नमस्कार, DRV NEWS में आप सभी का स्वागत है। मैं वंदना सिंह। भारत में बेरोजगारी एक प्रमुख सामाजिक मुद्दा रहा है। कोरोना काल में तो ये संकट और भी तेजी से देश में गहराया है। कोरोना के कारण लॉकडाउन जैसी स्थितियां पैदा हुई और लॉकडाउन में बाजार और उद्योग सब बंद कर दिए गए। Centre for monitoring Indian economic की रिपोर्ट के अनुसार 31 दिसंबर तक भारत की कुल बेरोजगारी 7.31% थी। इसमें शहरी बेरोजगारी 7.9% और ग्रामीण बेरोजगारी 7. थी। सरकार ये दावा कर रही है कि कोरोना संकट के बीच नौकरियां बढ़ी हैं। श्रम मंत्रालय ने सोमवार को इस वित्त वर्ष की दूसरी तिमाही का रोजगार सर्वे जारी किया है। जुलाई से सितंबर के बीच देश में 9 सेक्टरों में तीन दशमलव एक दस करोड़ नौकरियां थीं। ये अप्रैल जून 2021 की तुलना में दो लाख ज़्यादा रहीं। अप्रैल जून के बीच तीन दशमलव शून्य आठ करोड़ नौकरियां थीं। ध्यान देने वाली बात यह है कि अप्रैल 2021 में देश में कोरोना की दूसरी लहर चरम पर थी और इसके बाद ही राज्यों में लॉकडाउन जैसी पाबंदियां हटाई हैं। इससे आर्थिक गतिविधियों में सुधार हुआ। जिन 9 सेक्टरों में यह सर्वे हुआ है वे हैं मैन्युफैक्चरिंग, कंस्ट्रक्शन, ट्रेड, ट्रांसपोर्ट, शिक्षा, स्वास्थ्य, आवास, रेस्टोरेंट, आईटी, बीपीओ और वित्तीय सेवाएं। स्टडी में 10 या अधिक कर्मचारियों वाली कंपनियों को शामिल किया गया है। रोजगार मंत्री भूपेंद्र यादव ने रिपोर्ट जारी करते हुए बताया है कि इन अध्ययनों से सरकार को साक्ष्य आधारित नीति बनाने में मदद मिलेगी। आंकड़े कुछ भी कहें, लेकिन सच्चाई ये है कि कोरोना ने सबकी कमर तोड़ी है। अभी तीसरी लहर आने के कारण हालात फिर से खराब होने की आशंकाएं हैं, लेकिन उम्मीद की जा रही है कि उसके बाद फिर से हालात में सुधार आएगा, लोगों के लिए रोजगार के अवसर उपलब्ध होंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। चलते चलते चैनल को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। जय हिंद।